हेलो प्यारे बच्चों, lakshman classes में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है हमारा एथिल अल्कोहल। इसका आईयूपीसी नाम है एथेनॉल। इसका सूत्र होता है C H three C H two O H, या इसको हम लिख सकते हैं C two H five O H. मैं आपको बता दूं, आपके सिलेबस में इसको बनाने की विधि वगैरह नहीं है, आपको सिर्फ इसके रासायनिक गुणों के बारे में अध्ययन करना है जो कि महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो हम देखेंगे ethanol ke gun कुछ निम्न प्रकार हैं। कौन कौन से हैं बेटा? पहला आपकी जो बुक है, आपकी बुक में बेटा एनसीईआरटी में दिया हुआ है सोडियम के साथ अभिक्रिया। देखिए, जब एथिल अल्कोहल सोडियम के साथ अभिक्रिया करता है तब क्या कर, तब क्या बनता है, जब हम जिस पे चर्चा करेंगे। देखो बेटा, ये रहा एथिल अल्कोहल का सूत्र सी टू एच फाइव, ठीक है, C two H five O H plus sodium से हम रिएक्शन करा रहे हैं, तब बनता है सोडियम एथॉक्साइड और यहाँ से हाइड्रोजन निकल जाता है। ठीक है, क्या प्राप्त होता है? C two H five O N A. ठीक है बेटा, तो सी टू एच फाइव और ओ और यहाँ से एन ए, ठीक है, और बचता है वाटर मॉलिक्यूल्स। वाटर मॉलिक्यूल्स नहीं, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स, ये हाइड्रोजन गैस उड़ जाती है। इसको हम बोलते हैं सोडियम एथॉक्साइड, सोडियम एथॉक्साइड। ठीक है, तो मैं पहला गुण जो थोड़ा टिपिकल लगता होगा, लेकिन सभी गुण वास्तव में सब सरल हैं। ये क्या है? एथिल अल्कोहल है, एथिल अल्कोहल, ये सोडियम है। ठीक है, तो इसके हम लैंग्वेज लिखना चाहें तो लैंग्वेज लिख सकते हैं। एंड लैंग्वेज तुम लिख लो, मैं बोल रहा हूँ, लिखो बेटा। जब जब एथिल अल्कोहल सोडियम के साथ अभिक्रिया करता है, ठीक है, लिख लो, मैं बोल रहा हूँ, यहाँ लिखो, चलो मैं लिख देता हूँ। जब एथिल अल्कोहल, जब एथिल अल्कोहल सोडियम के साथ अभिक्रिया करता है तब सोडियम एथॉक्साइड प्राप्त होता है, तब सोडियम एथॉक्साइड प्राप्त होता है। ठीक है, तो ये जो रिएक्शन मैं लिखी है ये ब्लैक पेन से आप नोट कर लीजिए। ब्लैक पेन से हेडिंग डालिएगा, नीले से लिखिएगा और ब्लैक पेन से ही आप रिएक्शन लिखिएगा, और जो नाम लिखता हूँ ना, नाम ये नीले पेन से लिखेंगे आप लोग। ठीक है, तो दो प्रॉपर्टियाँ एक रहेगी, दो प्रॉपर्टियाँ रह गई हैं, तीन प्रॉपर्टियाँ बुक में दी हैं, तो पहली प्रॉपर्टी मैंने करा दी। तो दूसरा गुण देखेंगे, दूसरा गुण मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में ये हर साल पूछा जाता है, आपको 10th क्लास में भी काम आएगा, 11th में भी और अगले भी पढ़ेंगे, जिसका नाम है एस्टरीकरण। एस्टरीकरण ये पेपर में हर साल पूछा जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट लगा लो, ये रट्टा मार लेना बिल्कुल। ठीक है, तो क्या होता है, जब एथिल अल्कोहल की क्रिया हम कार्बोक्सिलिक एसिड से कराते हैं तब हमें एस्टर प्राप्त होता है और उस क्रिया को हम एस्टरीकरण कहते हैं। नहीं समझ में आया? कोई बात नहीं, बोर्ड में समझाते हैं तो समझ में आएगा। ठीक है, देखो बेटा, ये रहा एथिल अल्कोहल, C two H five O H ethyl alcohol की क्रिया कराएंगे हम कार्बोक्सिलिक एसिड से, C H three C O O H carboxylic acid, ठीक है। तो हमें प्राप्त होता है सी टू एच फाइव, ठीक है। देखो यहाँ से ये निकलता है वाटर मॉलिक्यूल्स, यहाँ से इस टाइप से ये वाटर मॉलिक्यूल्स निकल जाता है। बचता है क्या? बचता है C two H five C O O H C O O, देखो बेटा C two H five C O O C H three C H three, और ये वाटर मॉलिक्यूल्स निकल गया था। इसको हम बोलते हैं एस्टर, ठीक है। इसके दो नाम होते हैं, एस्टर भी कहते हैं और इसको हम एथिल एसीटेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा इसको हम? एथिल एसीटेट, एथिल एसीटेट भी कहते हैं, और इसको हम सामान्य भाषा में एस्टर भी कहते हैं। तो बहुत फेमस चीज़ है। तो ये क्या है? एथिल अल्कोहल है बेटा, एथिल अल्कोहल, और ये क्या है? एसिटिक एसिड है, एसिटिक एसिड, ठीक है, और वो वाटर मॉलिक्यूल्स है। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर, जब एथिल अल्कोहल की क्रिया एसिटिक एसिड से कराते हैं तब हमें एस्टर प्राप्त होता है, और इस अभिक्रिया को हम एस्टरीकरण कहते हैं, ठीक है। तो उसकी हिंदी अपने आप लिख लेना, मैंने आपको बता दी, लिख लो उसके अंदर अगले लिख लो बेटा, हिंदी अपने आप लिख लो। लिखो, जब एथिल अल्कोहल एसिटिक एसिड के साथ अभिक्रिया करता है, जब एथिल अल्कोहल एसिटिक एसिड के साथ अभिक्रिया करता है तब हमें एस्टर प्राप्त होता है, और इस क्रिया को हम एस्टरीकरण कहते हैं, ठीक है। अच्छा जी, अब देखते हैं हम लोग, लास्ट रह गया है हमारा, लास्ट प्रॉपर्टी रह गई है। तीन प्रॉपर्टी आपकी बुक में दी हुई है, तो लास्ट है निर्जलीकरण, ठीक है। तीस, तीसरा नंबर होगा निर्जलीकरण। निर्जलीकरण का मतलब क्या होता है बच्चों? निर्जलीकरण का मतलब होता है पानी का निकल जाना, अर्थात पानी का सूख जाना या पानी का गायब हो जाना, ठीक है। जैसे चीनी होती है ना हमारे पास, चीनी होती है बच्चों, चीनी होती है, चीनी में वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं, पानी के मॉलिक्यूल्स होते हैं, लेकिन दिखाई नहीं देते हैं जल्दी हम लोगों के लिए। लेकिन उसमें जब हम सल्फ्यूरिक एसिड डाल देते हैं तो चीनी काली पड़ जाती है। बताए क्यों? क्योंकि वहाँ से वाटर के मॉलिक्यूल्स सारे उड़ जाते हैं, सिर्फ carbon बचता है। खैर छोड़ो, वो तुम्हारी क्लास की बात नहीं है। तुम्हारी जो क्लास के लेवल का है वो देखते हैं। तीसरा है निर्जलीकरण। निर्जलीकरण मतलब होता है बेटा पानी का गायब हो जाना या पानी का निकल जाना। निर्जलीकरण का मतलब जल का निकलना, ठीक है। तीसरा, तीसरा है निर्जलीकरण, ठीक है, निर्मलाइजेशन कहते हैं इंग्लिश में इसको। तो निर्जलीकरण क्या होता है बेटा? देखो, निर्जलीकरण करने के लिए, किसी चीज़ का पानी गायब करने के लिए हमें उसमें सल्फ्यूरिक एसिड जब डाल देते हैं तो पानी के मॉलिक्यूल्स गायब हो जाते हैं। चीनी का एग्जाम्पल लिया था मैंने, ठीक है, बताएंगे चलो खैर चीनी के बारे में बाद में कभी। अभी एथिल अल्कोहल के बारे में देखो बेटा, क्योंकि इसी के हम प्रॉपर्टियाँ पढ़ रहे हैं। C two H five O H, इसमें क्या चीज़ डालना है हमारे लिए, कंसंट्रेट H two S O four, ठीक है, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल। जब इसमें हम डालते हैं तो क्या होगा, मैंने आपको बताया वाटर के मॉलिक्यूल्स गायब हो जाते हैं, तो पानी के अणु निकाल दो, बचेगा क्या, देखो सी टू एच फोर बचेगा नहीं बचेगा, सी टू एच फोर, या इसको हम कह सकते हैं C H two bond, C H two bond, C H two, ठीक है। तो यहाँ पानी का मॉलिक्यूल्स निकल जाना निर्जलीकरण कहलाता है, ठीक है बेटा। तो हम लिख सकते हैं, लिख लो अपने आप लैंग्वेज बोल रहा हूं मैं, लिखो। जब एथिल अल्कोहल में सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल डालते हैं, जब एथिल अल्कोहल में सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल डालते हैं तब अल्कोहल से जल के अणु दूर हो जाते हैं, तब एथिल अल्कोहल से जल के अणु दूर हो जाते हैं और हमारे लिए एथीन प्राप्त होती है। ये एथीन है, देखो बेटा एक और दो, मेथ और एथ, एथ हो गया, ठीक है, और ईन, एथीन, तब हमें एथीन प्राप्त होती है, ठीक है। तो इस प्रकार की प्रॉपर्टियां आपकी दी एंड होती हैं। एथिल अल्कोहल के उपयोग और रह गए, ये भी सुन लो, ठीक है। एथिल अल्कोहल मतलब जानते हो, आम भाषा में शराब कहते हैं। शराब के उपयोग क्या है, ये पीने के काम आती है, झूम बराबर झूम के बच्चों। एथिल अल्कोहल के उपयोग बेटा देखो, जो पीने वाली होती है वो एथिल अल्कोहल ही होती है, और एक होती है मैथिल अल्कोहल। मैथिल अल्कोहल होता है जहर, ठीक है। चलो इसके बारे में तो कहानी बताऊंगा मैं, बाद में बताऊंगा। एथिल अल्कोहल जहर होता है, बहुत खतरनाक होता है। एथिल अल्कोहल जो होता है ये पीने के लिए होती है, फौजी लोग बड़े बड़े अच्छे लोग पीते हैं इसको, सेहत भी बनती है इससे, लेकिन लोग इसको ज़्यादा ना पिएँ, इसलिए जो ठेके वगैरह होते हैं गांव में होते हैं, छोटी मोटी दुकानें होती हैं, उनमें एथिल अल्कोहल में मैथिल अल्कोहल मिला दिया जाता है, जो कि जहरीली हो जाती है। ये पिए लोग मरे नशा हो जाए, ठीक है, ज़्यादा ना पिए इसलिए इसमें थोड़ा जहर मिला देते हैं। मैथिल अल्कोहल जहर होता है, एथिल अल्कोहल दवा टाइप की होती है, जो आपके होम्योपैथिक दवा में काम आता है एथिल अल्कोहल, ठीक है। फिलहाल इसके यूज सुन लो, यूज क्या है। यूज ये है अल्कोहल का स्प्रिट बनाने में। स्प्रिट होती है स्प्रिट लैंप जम जलने वाली, तो स्प्रिट लैंप बनाने में, स्प्रिट बनाने में, ठीक है। तो सबसे बड़ा यूज़ क्या है इसका, सबसे अच्छा यूज क्या है स्प्रिट बनाने में। और स्प्रिट बनाने में, स्प्रिट बनाने में, स्प्रिट तो आपने देखी होगी लैब में, और मैंने भी आपको एक्सपेरिमेंट करवाया है प्रयोग में, प्रयोगशाला में, ठीक है। दूसरा देखते हैं बेटा, पहला हो गया, दूसरा उपयोग देखते हैं औषधियाँ बनाने में। जितनी भी होम्योपैथिक दवाएं होती हैं या सिरप वगैरह होते हैं, वो सारे के सारे एथिल अल्कोहल से बने हुए होते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि औषधियों के निर्माण में, ठीक है बेटा, किस काम आता है ये, औषधियों को बनाने में, औषधियों को बनाने में एथिल अल्कोहल का यूज़ होता है, ठीक है। फिर बेटा पेंट व गोंद के विलायक के रूप में, ठीक है। देखो बेटा पेंट व विलायक, देखो पेंट बनाने में सीधी सीधी बात है यार, देखो पेंट तो जानते ही हो, दीवार में करते हैं पेंट बनाने में, या पेंट बनाने, पेंट के विलायक में यार, बनाने में नहीं, पेंट के विलायक के रूप में, विलायक के रूप में। रूप जानते हो इसका, विलायक जानते हो? विलायक का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है ना, पेंट होता है ना, पेंट, पेंट जब हम लोग मोल लेकर के आते हैं डब्बे में गाढ़ा गाढ़ा होता है, तो उसको अगर हमें पतला करना होता है तो हम क्या करते हैं, अल्कोहल शीशी में अल्कोहल लेते हैं, उसमें हम पेंट डालते हैं, घोल देते हैं, आराम से घुल जाता है। तो जिसमें पेंट घुलता है वो चीज़ विलायक कहलाती है। समझ में आई बात? नेक्स्ट, परफ्यूम बनाने में, परफ्यूम होता है इत्र, परफ्यूम लिख लो बेटा, अपने आप लिखो यार। नेक्स्ट पॉइंट देखो, इत्र बनाने में लिख गया। फिर लास्ट है मदरा या अनअल्कोहली ड्रिंक बनाने में, ठीक है। तो इस प्रकार मैंने आपके लिए कंप्लीट बता दिया कि बेटा अल्कोहल का क्या यूज़ है। तो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं, और कल का जो लेक्चर होगा, कल हम बात करेंगे नेक्स्ट चीज़ के बारे में, कल ही बताएंगे किसकी बात करेंगे, ठीक है। तो वीडियो अच्छी कर दीजिए, लाइक शेयर करिए, सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय बेटा।